अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यूके की और यूरोप की अहम तरीन अपडेट्स लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे कि इंग्लैंड ने अदाद शुमार जारी, खतरे में मजीद इजाफा, अहम खबर। इटली में बेरोज़गारों के लिए खुशखबरी, जर्मनी और स्पेन वालों के लिए भी अच्छी खबरें। तारकीन वतन हंगामी सूरत हाल क्या चैलेंज बन गया, अहम अपडेट। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। टाइम को वेस्ट किए बगैर बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स की जानिब। आज की पहली और अहम अपडेट को शामिल करेंगे जो कि इंग्लैंड ने अदादोशुमार जारी, खतरे में मजीद इजाफा। इंग्लैंड में कोरोना से मजमूई मौत डेढ़ लाख से तजावुज़ कर गई। सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक बरतानिया में 24 घंटों में कोरोना से 313 मौत हुई, जबकि कोरोना के एक लाख चालीस हज़ार से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। बरतानिया में एक हफ्ते के दौरान कोरोना केसेस में दस फीसद से ज़ायद का इजाफा हुआ है, जिसके बाइस अब वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने तमाम अवाम से अपील करते हुए कहा है कि खतरा मजीद बढ़ता जा रहा है, इसलिए तमाम अवाम एहतियात का दामन थामें और ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करें। जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं उनके ऊपर अमल दरामद करें। मज़ीद उनका कहना था कि हम अदाद शुमार के ऊपर नज़र रखे हुए हैं, अगर इसी तरह की सूरत हाल बरकरार रही तो हम लॉकडाउन लगाने से पीछे नहीं हटेंगे। अब जैसा कि यूके हुकूमत ने लंदन जो कैपिटल है वहाँ पे फ़ौजी तैनात कर दिए हैं अस्पतालों में, ताकि वो मरीज़ों की देखभाल और तमाम तर सूरत हाल को काबू कर सकें। इसी तरह अगर वज़ीर आज़म ने कहा है कि मज़ीद सूरत हाल ख़राब हुई तो हम मज़ीद फ़ौजी अस्पतालों में तैनात कर सकते हैं मुख्तलिफ़ इलाकों में और लॉकडाउन की तरफ भी जा सकते हैं। तो अब आने वाले दिनों में इस हवाले से क्या नई अपडेट देखने को मिलती है, क्या लॉकडाउन लगता है या नहीं, वो देखना बाकी है। इसी के साथ अब बढ़ते हैं आज की अगली और अहम तरीन अपडेट की जानिब, जो कि इटली में बेरोज़गारों के लिए खुशखबरी, जर्मनी और स्पेन वालों के लिए भी अच्छी खबर। में बेरोज़गारों के लिए खुशखबरी, मुलाजमतों की बारिश होने की पेशन गोई आ गई। दूसरी तरफ स्पेन और जर्मनी में भी रोज़गार के हवाले से बड़ी खुश आइंद रिपोर्ट्स आई हैं। जर्मनी में बेरोज़गारों की तादाद में थ्री लाख सेवेंटी एट थाउजेंड की कमी रिकॉर्ड की गई है। तफसीलात के मुताबिक इटली में बेरोज़गारों के लिए बड़ी खुशखबरी। इटालवी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि जनवरी में साढ़े चार लाख से ज़ायद नई मुलाजमतें पैदा होने जा रही हैं और निजी फर्म्स मजमूई तौर पर फोर लाख फिफ्टी एट थाउजेंड अफराद को भर्ती करेंगे, जो गुज़श्ता साल जनवरी के मुकाबले से चार गुना से भी ज़ायद है। गुज़श्ता साल जनवरी में एक लाख बारह हज़ार मुलाजमतें पैदा हुई थी। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी से मार्च के दरमियान मजमूई तौर पर बारह लाख नई मुलाजमतें पैदा होंगी और यूं लोगों को रोज़गार के नए मौके मिलेंगे। इटालवी तिजारती तंजीम का कहना है कि इन मुलाजमतों में सियाहती शोबा शामिल नहीं, जो इस वक्त भी मसाइल का शिकार है। दूसरी तरफ जर्मनी में भी मुलाजमतों में इजाफे का सिलसिला जारी और दिसंबर में बेरोज़गारी की शरह 5.3 परसेंट से कम होकर 5.2 परसेंट पर आ गई है। 2020 के दिसंबर के मुकाबले में बेरोज़गारों की तादाद लाख सेवेंटी एट थाउजेंड की कमी रिकॉर्ड की गई है, जिसके बाद रोजगारों की मजमूई तादाद twenty three lakh thirty thousand के करीब है। दूसरी तरफ स्पेन में भी दिसंबर 2021 के दौरान 2020 के मुकाबले में seven lakh eighty two thousand two thirty two मुलाजमतें बढ़ी हैं और बेरोजगारों की तादाद थर्टी वन लाख के करीब रह गई है। तो इसी के साथ अब आज बढ़ते हैं आज की अगली और अहम तरीन अपडेट की जानिब। के तारकीन वतन हंगामी सूरत हाल क्या चैलेंज बन गया? यूरोपीय मुल्क में तारकीन वतन के कैंपों में हंगामा हुआ है। तसादम के बाद तारकीन को मुश्तरका और काबू करने के लिए पुलिस को इजाफी नफरी तलब करनी पड़ गई। पुलिस ने मुत्तहिद अफराद को हिरासत में भी ले लिया, जबकि तारकीन को कैंपों तक महदूद रखना भी चैलेंज बन गया है। के मुताबिक यूरोपीय ममालिक में आबादी के लिहाज से तारकीन की सबसे ज़्यादा शरह साइप्रस में है, जिसकी आबादी 12 लाख के करीब है, लेकिन जहां सिर्फ गुज़श्ता साल के पहले 10 माह में ग्यारह हज़ार के करीब गैर कानूनी तारकीन वतन पहुंचे हैं, जबकि थर्टी थ्री थाउजेंड से ज़ायद तारकीन पहले से मौजूद थे। इस तरह ये तारकीन साइप्रस की आबादी के चार फीसद से भी बढ़ गई है, जिससे साइप्रस को मुश्किलात का सामना है और वो यूरोपीय यूनियन से मदद भी मांग चुका है। अब साइप्रस में एक रोज़ ही दो तारकीनी कैंपों में हंगामा हुआ है, जिसमें तारकीन और पुलिस के दरमियान तसादुम हुआ। जर्मन खबर एजेंसी के मुताबिक चार जनवरी को मगरबी कस्बे में पुलिस ने 200 के करीब तारकीन को रोकने के लिए वार्निंग शॉट्स का इस्तेमाल किया, जबकि तारकीन पथराव करते रहे। पुलिस के रोकने पर तारकीन से तसादुम हुआ। दूसरी तरफ इसी रोज़ दारुल हुकूमत के करीबी एक कैंप में तारकीन और पुलिस में तसादुम हुआ, जिसके बाद पुलिस ने काफ़ी अफराद को हिरासत में भी ले लिया। इन तसादुम की बड़ी वजह पुलिस की जानिब से हाल ही में मंजूर करवाए गए कानून पर अमल दरामद कराने की कोशिश है, जिसके तहत कैंपों में रहने वाले तारकीन को मखसूस हदूद में रखने का पाबंद बनाया गया है। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स यूके की और यूरोप की। उम्मीद करती हूँ कि आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इसी के साथ कल फिर मिलती हूँ आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू, खुदा हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।